हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक और स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। व्यंजन का जोड़। अब बेटा हम व्यंजनों को आपस में जोड़ कर लिखते हैं, क से अंगा तक। हाँ जी, क। क लिखेंगे बेटा, सीधी लाइन लेंगे, बीच में शुरू करेंगे, गोलाई करेंगे, वहीं ख़त्म करेंगे बेटा जहाँ से हमने शुरू किया है। क, ख, ग, घ, ये क्या है लिखा लिखा बेटा हमने? ये सिर्फ हमने व्यंजन का जोड़ किया, इकट्ठा इकट्ठा अक्षर लिखकर देखा हमने। क, ख, घ, ग, अंगा, ये है हमारा व्यंजन। फिर से यही लिखेंगे बेटा, क। ध्यान से देखो बेटा, मैम ने कैसे बनावट दे रही हैं, आपको भी ऐसा ही बनावट देनी है। और आप प्रतिदिन बेटा मैम के साथ साथ काम कीजिए, सुंदर सी राइटिंग बनाइए, सुंदर सी लिखाई बनाइए बेटा। अगर आप बेटा प्रतिदिन मैम के काम के साथ साथ काम करेंगे तो बेटा बहुत सुंदर लिखेंगे आप, ठीक है। तो आप चाहते हो ना कि आपकी राइटिंग अच्छी हो, आपकी लिखाई अच्छी हो, तो बेटा आप मैम के साथ साथ काम कीजिए, ठीक है ना बेटा। तो हमने क्या लिखा बेटा? क, ख, घ, ग, अंगा। क, ख, ग, ग, अंगा। अब आपने बेटा ये दो लाइनें छोड़नी है और यहाँ पर इसकी ऐसी ही दोहराई करनी है, यही हमने व्यंजन लिखने हैं। आगे बेटा हम लिखते हैं मात्रा ओ की, यानी कि जो आगे हम शब्द लिख रहे हैं उसके अंदर मात्रा ओ की का प्रयोग किया जाएगा। हम लिख रहे हैं बेटा कोट, कोट। तो कोट कैसे लिखेंगे बेटा? सबसे पहले सीधी लाइन आएगी, ठीक है, बीच में शुरू करेंगे, गोलाई करेंगे, जहाँ से हमने शुरू किया वहीं पे हम इसको ख़त्म करेंगे। को, को, तो ये किसकी मात्रा के साथ है? क के साथ। को ट, तो क्या लिखा बेटा हमने? कोट। आप बेटा बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए ताकि आपको मात्रा की पहचान हो। हाँ जी, धोबी, तो हमने क्या लिखा बेटा? धो, ध, ध कौन सा बेटा? धनुष वाला, धो।
यानी द के साथ हमारी ओ की आवाज़ है तो हमने ओ की मात्रा लगा दी। आगे वो बोलता है बेटा बी, बी। अब देखो ब के साथ किसकी आवाज़ आ रही है? ई की। तो हमने ब के साथ हमने ई की मात्रा लगाई। तो हमने क्या लिखा बेटा? धोबी। क्या लिखा बेटा? धोबी। आगे बेटा हम लिखते हैं गोभी। हाँ जी, गो, गो। तो क्या लिखा बेटा हमने? गो, यानी ग के साथ हमारी ओ की आवाज़ है तो हमने ओ की मात्रा लगाई, गो भी। हाँ जी, ऊपर से भ की गोलाई आएगी, नीचे से इसकी म की जैसे बनावट आएगी, गोभी। ठीक है बेटा। अब आपने बेटा एक एक लाइन छोड़ के यहाँ पे इसकी दोहराई करनी है, सुंदर लिखना है, बोल बोल के लिखना है ताकि आपको मात्रा की पहचान हो। हम लिख रहे हैं बेटा आगे कोयल, कोयल। हाँ जी, क, कोयल, को य, ल, कोयल। हाँ जी, ठोकर, ठोकर, टोकरी लिखते हैं बेटा पहले, टोकरी, टोकरी, री, री। हाँ जी, रा के साथ आवाज़ आ रही है बेटा, तो नहीं, रा के साथ हमने इसकी मात्रा लगा दी। तो हमने क्या लिखा बेटा? टोकरी। आगे एक शब्द बेटा हम और लिखते हैं, हम लिखते हैं पोखर। हाँ जी, पोखर, पो खर, ख र। तो क्या लिखा बेटा हमने? पोखर। अब आपने बेटा एक एक लाइन छोड़ के आपने इसकी दोहराई करनी है। और अब हम एक शब्द ले रहे हैं, ये शब्दों का जो है अंक चार होगा, चार शब्दों का जोड़ होगा। जोधपुर। हाँ जी, जो, ज बनाएंगे बेटा पहले, तो हमने क्या लिखना बेटा? जोध, द गोलाई में, जोधपुर। हाँ जी बेटा मुझे बताओ, मैंने बोला पुर, तो परपुर में कौन सी आवाज़ आ रही है? छोटे हो की शाबाश। जोध, गोलाई पे हमारी लाइन नहीं आएगी। ठीक है बेटा, जोधपुर, कोयल, टोकरी, पोखर, कोट, धोबी, गोभी। बोल के लिखिए बेटा, सुंदर लिखिए। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।